Good morning students, students हम लोगों ने पिछले क्लास में भूम अंडले करन यने की globalization इस्टर कर चुके थे इसमें से भूम अंडले करन की भूमी का इसका क्या अर्थ है इसके बारे में हम लोगों ने अध्यायन कर चुके है इस्टुडेंट चले आज हम लोग पढ़ेंगे भूम अंडले करन की परिभासा क्या है भूम अंडले करन की परिभासा विविन बिद्वानों ने विविन विविन रूपों से परिभासित किया है जैसे कि प्रोफेसर एंथोनी गीडस के अनुसार भूमनली करन विश्वा ब्यापी समाजिक संबंधों का गहनी करन है जो दूर दूर इस्थीत अबादियों को एक दूसरे से इस तरह से जोडता है कि बहुत दूर पैर होने वाली घटनाओं का अस्थानिय घटनाओं का मीलो दूर पैर होने वाली घटनाओं पर प्राभाव पड़ता है नेक्स्ट परिभासा जोसेप नाई जुनियर के अनुसार भूमनले करन ऐसी ब्यवस्था है जिसमें मानाओं को अलग थलग समुदायों का सदस्या नहीं समझा जाता जो संकिर्ने सुत्रों या कूठ नीतिक सं आदियम से बंधे होते थे अब सभी समुदाय भूमनले विसायों में प्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए हैं नेक्स्ट वैस्वी करन और उसका क्या प्रभाव है पहला वैस्वी करन का प्रभाव आज बिश्वा के विभीन भागों के लोग बिवारिक रूप से एक द जैसे इंटरनेट के माध्यम से एक सेकिन में ही बिश्वा के किसी भी भाग से संपर्क किया जा सकता है दूसरा प्राउद्योगी की अवसंस्क्रीती का वैस्वी करन वैस्वी करन के माध्यम से आज बीश्वा की अधोनेक प्राउद्योगी की असानी से विकासील देशों में पहुँच रही है समाचार क्रामती के सहयोग से उतपादक के संबन्ध में जनकारी असानी से उतभोगताओं के पास पहुँच रही है आज दूरदर्शन, इंटरनेट, रेडियो, समाचर पात्र और प्रिंट मेडिया की पहुँच से अब देश में ही नहीं बलकि बीश्वा के कोने कोने में फैले उतभोगताओं तक पहुँच रही है इनके माध्यम से बिभीन संस्कृती से जुड़े रहे हैं तीसरा, गरीब पर वैश्वी करन का प्रभाव इसमें ए भी दिया गया है ये नमबर में है, आज बिकसी देश अपने बनाए गए उतपादक के लिए नए नए बजार खोजने के लिए बिकासील देशों की पहचान कर रहे हैं और उन पर बदल डाल रहे हैं कि वे अंतरास्टी बजार पर से सभी प्रकार के प्रतिबंध हटा ले क्योंकि विकासील देश द्वारा ऐसा करने पर इसे संबंधित देशों के गरीबों पर इसका बिप्रीत प्रभाव पड़ता है क्योंकि वहाँ डोलर की तुलना में गरीब लोगों की वस्तवें काफी सस्ती हो जाती हैं जिन्हें बाद में बहुरास्टे कंपनियों द्वारा खर्द लिया जाता है बी वैस्वे करन के नाम पर विकास्टील देश के बजारों पर कबजा करना चाहते हैं आज बिकसी देश विकास्टील देशों पर बलस्रामिकों समाप्त करने पर जोर डाल रहे हैं जबकि बलस्रामिक आमानुए है और जादतर बलस्रामिकों संबंध गरीब परिवार से ह यदि इन्हें काम से हटा दिया जाता है तो ऐसे परिवारों की आये बहुत कम हो जाएगी भूमनले करन का लाब यहानी भूमनले करन आज के दावर का एक जरूरी वस्ताविकता है और इसके प्रभाव उपयोगिता को अंदेखा नहीं किया जा सकता है वैस्विकरन को कई बिद्वानों ने इससे अपनाते हुए इसके कई लाब बताये गए है पहला मुद्रा के आने जाने में प्रीधी वैस्विकरन ने मुद्रा के आने जाने को स्विधा जनक बनाया है इसके कारण ही पूंजी और बजार की छमता बढ़ती है और उससे आर्थिक इस्थिती में सुधार हुआ हैं इसे मुद्रा के आने जाने को सासन बना कर अंतरास्टे मुद्राकोस और विश्वाप बैंक जैसी संस्थाओं को तथा इसकी निर्भारता को घटाया हैं दूसरा उदरवादी लोक तंतर के प्रसार में ब्रीधी वैस्वीकरन के समर्थकों ने कहा हैं कि इसे सता की जबाद्दे ही बढ़ती है और उदरवादी लोक तंतर को बढ़ाने में सहयता मिलती है तीसरा भूमनली ब्यवस्था का निर्मान वैस्वीकरन के माध्यम से भूमनली एलेक्ट्रोनिक ब्यवस्था का बिस्तार हुआ हैं जिससे आने जाने में बीचार प्रकाट करने उमकाई प्रकार के संदेशों को जानने सुनने का अफसर मिलता हैं चंथा नए समाजिक अंदोलन वैस्वीकरन के कारण कई नए समाजिक अंदोलन हुआ विशेशकर महलाओं, किसानों, कई प्रकार के समुदायों, तोंबिस थापित लोग साक्रिय हो गये हैं पाचवां, संस्कृतिक का भूमन लिये अस्तर पर प्रभाव, संस्कृतिक छेतर में वैस्वीकरन के प्रशार उम्ब्रीधी को संभाव बनाया हैं, जिसमें कई पत्रिका, संगित, नाटक, सीनेमा, रेडियो और टेलिवीजन सामिल है छट्वां, बिश्वा की विभीन संस्कृतियों का आपस में बढ़ता हुआ तथा मेल जोल वैस्वीकरन के कारण संचार करांती के बढ़ने से विभीन संस्कृतियां बिश्वा के कोने कोने में पहुँच गई हैं, इसे वैस्वीक भैचारे की भावना बढ़ रही है सत्वा वैस्वी गाउं की कलपना सकार हुई वैस्वी करन के कारण अनुसंधान और विकास में बिश्वा के लोगों का एक दूसरे के इतना नजदीक ला दिया है कि तक्नीकी रूप से आज पूरा बिश्वा वैस्वी गाउं में बदल जाता है क्या विश्वा की मानवता के लिए वर्दान की रूप में है नेक्स्ट है भू मंदले करन के दोस भू मंदले करन के इसके परिनाम स्वयरूप बिरुजगारी काफी बढ़ गई है दूसरा कल्यानकारी कर्या में काफी कमी आ गई है तीसरा बिदेशी निवेश की सक्ती बढ़ रही है चौथा नीजी संपती उससे जमा करने पर विशेश बल दिया जा रहा है नेक्स्ट नाविन आर्थिक निती इसका बिरोध भारत्य आर्थ विवस्था में सुधार के लिए 1990 के बिदेशी कर्ज आदा करने के संकट के कारण भारत में उदारी करन की प्राक्रिया में अपने को सामिल करते हुए अपने आर्थिक निती में परिवर्तन किया अपनी आर्थिक विवस्था को बिश्वा के लिए खोल कर अनेक बिदेशी कमपनी को अपने यहां काम करने की आग्या दे दी है अनेक लोगों ने नई आर्थिक नितियों का बिरोध किया Students आज के लिए इतना ही नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे वाइस्वी करन की अलोचना थैंक यू